हेलो नमस्कार मैं हूँ आपकी न्यूज होस्ट पारवती निर्बान और स्वारत करती हूँ आपका क्रिप्टो टीवी पर शुरू करते हैं आज के क्रिप्टो वर्ल्ड की हिंदी खबरे सबसे पहले रुख करते हैं हेडलाइन्स के और क्रिप्टो करंसी फिसली नीचे यूएस टॉक्स में भी दिखी गिरावत दिवालिया वोयजर ने कस्टमर्स के यूएस्टी डिपॉसिट की वापसी पर दी सफाई वेफ्री स्टार्टप मिस्टिन लाप टू मिलियन डॉलर के वैलुएशन पर जुटाएगी तू हंडर्ड मिलियन डॉलर्स क्लार्णा का वैलुएशन 800 मिलियन डॉलर के फंडरेस में घटकर हुआ 6.7 बिलियन डॉलर्स हौंग कॉंग में ट्रेडिशनल फाइन्स की तरह क्रिप्टो करंसी एक्सचेंजों को किया जाएगा ट्रीट वॉल्ड ने 70 मिलियन डॉलर की कमी का किया खुलासा CFO ने दिया स्थिफा जून में पिछले 10 महीने के निचले स्थर पर पहुँचा यूनिस्वैप का वॉल्यूम हुआ 25 बिलियन डॉलर का आकड़ा ओके एक्स क्रिप्टो एक्सचेंज मैंचेस्टर सिटी का बना ओफिशेल ट्रेनिंग के पार्टनर इस हफते के अंत में यूएस अर्निंग सीजन और इंफलेशन डेटा की शुरुआत से पहले इंवेस्टर की सब्ड्यूड रिस्क अपर्टाइट और यूएस टॉक्स के लोवर क्लोजिंग पर नज़र रखने वाली क्रिप्टो करंसी नीचे फिसल गई है वहीं बिटकॉइन को 20,000 डॉलर के नीचे ट्रेट करते हुए देखा गया है हफते की शुरुआत में यूएस टॉक्स गिर गया क्यूंकि इंवेस्टर्स ने फ्रेश इंफ्लेशन डेटा और कॉर्परेट अर्निंग्स के लिए तयारी की जो इंट्रेस्ट रेट में बढ़त के लिए फेडरल रिजर्व के मार्क को प्रभावित कर सकता है सभी तीन मेजर इंडेक्सेस S&P 500 में 1.2% की गिरावत ब्लूचिप डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल आवरेज में 0.5% और टेक हेवी नाजडाक कॉंपोजिट इंडेक्स 2.3% की गिरावत के साथ बंध होते हुए देखा गया पिछले कुछ महीनों में बिटकोईन के लीड वाली क्रिप्टो करंसी S&P 500 और नाजडाक के परफॉर्मेंस को प्रतिबिम्बित कर रही है बॉर्ड मार्केट्स में वर्निंग साइन देखे गए यूएस यील्ड कर्व इंवर्टेड बना रहा लॉंग डेटेड डेट के ऊपर शॉर्ट डेटेड बॉंड पर कंसिडरेशन के साथ यूएस एकनॉमी में मंदी में फिसलने पर इंवेस्टर्स की चिंताओं को दर्शाता है ऐसा लगता है कि यूएस एकनॉमी दो राहे पर है जिसमें contrasting data points investors को आकरशित कर रहे हैं Federal Reserve ने inflation पर काबू पाने के लिए interest rates में बढ़त जारी रखने के अपने संकल्प को दोहराया है जबकि underlying market narrative बढ़ती recession risk के संभाविट डर में से एक है conflicting data investors को cryptocurrency जैसी riskier assets से दूर रहने के लिए मजबूर कर रहा है sentiments को दर्शाते हुए पिछले 24 घंटों में total crypto market volume की मात्रा 2% से जारा गिर कर 53.85 billion dollars हो गई है इन सब के बीच bitcoin को हाल ही में पिछले 24 घंटों में 3.3% से जारा की गिरावट के साथ 19,800 dollar पर trade करते हुए देखा गया जबकि ether को उसी समय के दौरान 5% से जारा की गिरावट के साथ around 1090 dollar पर देखा गया वही major altcoin को भी नीचे trade करते हुए देखा गया Voyager crypto exchange platform जिसने पिछले हफते chapter 11 bankruptcy घोशित किया था ने एक update में customers को assure किया है कि इसकी FDIC insured dollar deposits पूरी तरह से वापस कर दी जाएगी reconciliation और fraud prevention process pending है Voyager ने पिछले महीने सभी trading deposits और withdrawals को suspend कर दिया था और chapter 11 bankruptcy protection के लिए file किया था इसके बाद उसने crypto hedge fund three arrows capital को लगभग 650 million dollar का loan जो जून में collapse हो गया है Voyager के update के अनुसार company के पास हाल में अपने platform पर लगभग 1.3 billion dollars की crypto assets है साथ ही 650 million dollar से जादा की three arrows capital के against claim किया है Voyager जिसे CEO Steve Erling द्वारा संचालित किया जाता है ने कहा है कि customers को अपनी company की equity का एक combination pro databases पर हासल होगा 3AC recovery से कमाई का pro-rata share Newly reorganized company में common shares का pro-rata share और मौझूदा Voyager tokens का proportionate हिस्सा है Web3 startup Misten Labs 2 billion dollar के valuation पर series B funding में कम से कम 200 million dollar जुटाने के लिए बाचीत कर रही है Investors ने FTX Venture के lead में इस round के लिए कम से कम 140 million dollar का वादा किया है December 2021 में Misten ने Androsin Horowitz के lead में series A funding round में 36 million dollar जुटाई थे Swedish FinTech company Klarna ने 6.7 billion dollar के post money valuation पर आम equity में 800 million dollar जुटाई है जिसकी value June 2021 में 45.6 billion dollar से काफी कम थी कमपनी को मौझूदा investors जैसे Sequoia Founders, Best Seller, Silver Lake और Commonwealth Bank of Australia का समर्थन प्राप्त है मुबादला investment company और Canadian Pension Plan ने भी Klarna में अपना पहला investment किया है इस दौर के बाद Klarna smaller shareholders को आने वाले हफतों में जारी process में pro data basis पर participate करने की अनुवती देने के लिए तयार है Cryptocurrency को govern करने वाले Hong Kong के long anticipated law ने आखिकार anticipated anti-money laundering और counter-terrorism financing bill 2022 का प्रस्ताव दिया है जिसका aim crypto exchanges को traditional institutions के बराबर रखना है ड्राफ्ट में virtual asset service providers के लिए licensing और precious metals और stone dealers के लिए enrollment शामिल करने का प्रस्ताव है बिल का गोल उप्रोक्त two aforementioned areas पर tax story और counter-terrorism financing requirements को लागू करने के लिए कानून की ताकत का इस्तिवाल करना है amendments लगबग उन लोगों के समान है जो financial services industry में traditional institution पर लागू होंगे और उन्हें comparable standards को पूरा करना चाहिए regulatory और statutory measures का proposed collection हौंग कॉंग के financial system में क्रिप्टो करनसी को mainstream में लाने की दिशा में एक significant step का representation करता है 4th July को client withdrawals को रोखने के लिए मजबूर होने के बाद Walt के CFO जतिन माजालकर ने Singapore-based crypto lender को छोड़ दिया है Halt के बाद Walt ने अपने creditors को एक letter जारी किया जिसमें around 70 million dollar की कुल कमी का खुलासा किया गया है ऐसे में Walt ने कहा कि उसके पास around 330 billion dollar की assets और around 400 million dollar की liabilities हैं लेकिन ये आकड़े final नहीं हो सकते क्योंकि Walt ने कहा कि ये हाल में forensic और financial audit से गुज़र रहें और disclosed numbers इसके सर्वोत्तम ज्यान के लिए हैं Walt ने कहा कि bitcoin, ether और polygon trades पर market to market losses के साथ साथ collapse algorithmic stablecoin tera usd के संपर्क में आने के लिए main contributing factors हैं London based rival Nexo ने potential acquisition के लिए firm के साथ एक term sheet पर sign किया है Nexo हाल में एक due diligence process से गुजर रहा है और customers के fund wall में frozen है आज की खबरों में बस इतना ही crypto world की daily news और updates के लिए देखना ना भूले Hindi news bulletin दिन में दो बार सिर्फ crypto tv पर और crypto tv को like, comment, share और subscribe करे YouTube, Facebook और Instagram पर मैं पार्वती निर्वान अब आपसे विदा लेती हूं ताटा बाई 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 और नमस्कार कल फिर मुलाकात होगी इसी समय पर तब तक देखते रहिए crypto tv को कर दो कर दो मुलाकात है झाल झाल झाल